हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विरत selection mentor में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और क्षमा प्रार्थी हूं सबसे पहले आप सभी लोगों से कि कुछ बहुत ही विशेष कारणों से मैं आपको जो क्लासेस थी वो रेगुलर नहीं दे पाया था, पर जितना आवश्यक हो सकेगा उतनी अधिक से अधिक क्लासेस प्रदान करके मैं आप लोगों का छूटा हुआ जो course है उसको पूरा कराने का अभी भी हमारे पास में जो समय शेष है, जैसे आज चौबीस तारीख है, छः दिन इधर शेष हैं और लगभग छः दिन उधर, लगभग दस से बारह दिन जो हमारे पास में शेष हैं उसमें अधिक से अधिक कार्य करने का हम लोग यहाँ पर प्रयास करेंगे। बिना समय बिताए मैं आप लोगों को सबसे पहले टॉपिक से परिचित करा देता हूं। आज का देखिए यहाँ पर टॉपिक लिखा हुआ है भारतीय राष्ट्रपति। ठीक है, तो यहाँ से एक प्रश्न आपके एग्जाम में आने की संभावना बहुत अच्छी तरीके से बनती है। तो इस प्रश्न इस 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 टॉपिक से किस तरह के प्रश्न बन सकते हैं, राष्ट्रपति से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं मुख्य परीक्षा में लिखने हेतु, और संबंधित प्रश्न आपके राज्यपाल के लिए भी आ सकते हैं। जैसे सपोज that आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति कैसी है। ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है राष्ट्रपति जो है भारत में, भारत के राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति, संवैधानिक संवैधानिक स्थिति। देखिए हर प्रकार के प्रश्न को मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है, जो कुछ भी है उसे भुला करके वास्तविक रूप में यहाँ पर पढ़ाई अपनी शुरू करिएगा हमारे साथ में। जो सहयोग कर पा रहा हूँ मैं कर सकता हूँ आपसे, वो कर रहा हूँ। तो राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति के लिए जब प्रश्न बनता है, सपोज that पूछा जा सकता है कि आप बताइए भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति किस प्रकार की है, तो इसका मतलब ये है कि आपको अलग अलग अनुच्छेद जो हैं वो राष्ट्रपति के संदर्भ में मालूम होने चाहिए। अनुच्छेद बावन से लेकर के अनुच्छेद इकसठ तक की बातें जितना संक्षिप्त में आप लिख सकते हैं वो सब राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति को बताने के लिए अत्यंत आवश्यक हैं। और इस दौरान यदि अगर कोई अमेंडमेंट किसी भी प्रकार के आपको कोई संशोधन दिखाई देते हैं तो उन संशोधनों को अगर आप लिखते हैं तो आपको और अच्छे अंक जो है इसमें प्राप्त हो सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आ, आप जो है यहाँ पर सत्तरवें संविधान संशोधन की बात कर सकते हैं, जिसमें दिल्ली और पांडिचेरी की विधानसभा को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया था। इससे पहले ये दिल्ली और पांडिचेरी की विधानसभाएं जो हैं वो शामिल नहीं होती थीं। तो इस तरीके के पॉइंट्स जो हैं आप राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति में लिख सकते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो महाभियोग की जो प्रक्रिया है उस पर आप जरूर चर्चा करें, क्योंकि आप प्री क्वालिफाई करके आए हैं तो उम्मीद कर सकता हूं मैं आपसे कि आप महाभियोग की प्रक्रिया जानते होंगे।
यदि अगर ऐसा नहीं है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको महाभियोग से संबंधित प्रश्न या आप चाहते हैं कि महाभियोग से रिलेटेड मैं अगर ये इसका एक लेक्चर बनाऊं तो मैं ज़रूर बना दूंगा। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा तभी बनाऊंगा, ठीक है। आ, क्योंकि कि इस पर प्रश्न कैसा आएगा और किस प्रकार से इसका उत्तर मुझे लिखना चाहिए। अगर किसी को तक परेशानी है, नहीं लिख पा रहा है, तो मुझे बताएगा, मैं उसको जो है ज़रूर जो है इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो ये प्रक्रिया, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके अलावा एक निश्चित रूप से आपको राष्ट्रपति की शक्तियों के ऊपर एक प्रश्न बन सकता है, जिसमें वीटो शक्ति के बारे में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो वीटो शक्ति के बारे में भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। वीटो पावर जो भारत में है, जैसे अमेरिका के राष्ट्रपति को चार प्रकार की वीटो पावर प्राप्त है, भारतीय राष्ट्रपति को तीन प्रकार की वीटो शक्तियां प्राप्त हैं। तो दोनों में अंतर किस प्रकार के हैं, इस प्रकार से आप मेंस के एग्जाम में लिख सकते हैं। अब मैं फिलहाल आप लोगों को ये कुछ क्वेश्चंस बता रहा था, जैसे राष्ट्रपति के टॉपिक से जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन सकते थे उनसे रिलेटेड। इसी में से जो बहुत ही फेमस क्वेश्चन जिनकी आने की प्रबल संभावना है, उनमें में से एक प्रश्न मैं आपके सामने यहाँ रख रहा हूँ और उससे संबंधित बातें मैं आपको यहाँ पर बताने का प्रयास करूँगा। <clears throat> देखिए, राष्ट्रपति का जो हमारे यहाँ भारतीय राष्ट्रपति की जब हम बात करते हैं, जैसे ही हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रपति, भारतीय राष्ट्रपति इंडियन प्रेसिडेंट की जैसे ही हम बात करते हैं, तो लोगों के दिमाग में अलग अलग प्रकार की इन इस पद के व्यक्ति की छवि आनी शुरू हो जाती है। तो इसीलिए एग्जामिनर के लिए काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन होता है कि आप क्या नज़रिया रखते हैं भारतीय राष्ट्रपति के प्रति। तो इससे एक प्रश्न बनता है और आपको जानबूझ करके प्रश्न की भाषा ऐसी दी जाती है कि आपके अंदर अगर कुछ विकार हों तो आप गलत लिखने का प्रयास कर सकते हैं। हुँ? तो आपको इस तरीके से गलत लिखने से बचना है। जैसे भाषा यूज़ करी जा सकती है कि भारत में राष्ट्रपति को, देखिए यहां लिख दे रहा हूं मैं, भारत में राष्ट्रपति को भारत में राष्ट्रपति को नाम मात्र का प्रमुख, नाम मात्र का प्रमुख माना जाता है, नाम मात्र का प्रमुख माना जाता है। अब इस तरीके के स्टेटमेंट्स आपको दिए जा सकते हैं। कहीं पे हो सकता है लिखा हो कि भारत में राष्ट्रपति को आ, <clears throat> कार्य आ, कह सकते हैं कि मंत्रिपरिषद की कठपुतली माना जाता है, कहीं ऐसे प्रश्न भी आ सकते हैं। या फिर भारतीय राष्ट्रपति को रबर की मोहर कहा जाता है, रबर स्टैंप कहा जाता है। ऐसे स्टेटमेंट्स जानबूझ करके आपको दिए जा सकते हैं और ऐसे में आपसे एक इससे संबंधित प्रश्न बनाया जा सकता है कि अगर ऐसा है, यानी भारत में राष्ट्रपति को नाम मात्र का अगर प्रमुख माना जाता है, तो फिर बताइए राष्ट्रपति पद की क्या प्रासंगिकता है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है राष्ट्रपति पद की क्या प्रासंगिकता है गिकता है। तो देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इस तरीके से एग्जाम में आते हैं और इसमें कई सारे लोग अच्छे अंक नहीं कमा पाते हैं। तो इस प्रश्न का कैसे उत्तर देना है मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ और आप इन पॉइंट्स को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता मिल सकेगी इसमें। देखिए <clears throat> सबसे पहले तो हम बात करते हैं, पहले तो हम जो ये स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है, पहले जो स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है इस स्टेटमेंट को थोड़ा सा इनकी बात को सही मानते हुए कुछ चीज़ें बताते हैं कि ऐसा क्यों लिखा गया यहाँ पर या ऐसा क्यों लोगों के मन में विचार आता है। तो हमें पता चलता है कि आर्टिकल नंबर बावन जो है, अनुच्छेद बावन जो भारतीय संविधान का है, वो कहता है भारत के लिए भारत के लिए एक राष्ट्रपति होगा, एक राष्ट्रपति होगा। इंग्लिश में लिखा हुआ है there shall be a president of India. लेकिन जैसे ही हम आर्टिकल नंबर चौहत्तर की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर, माफ़ कीजिएगा, एक और आर्टिकल का मैं रेफरेंस देना चाहूँगा यहाँ पर चौहत्तर से पहले आर्टिकल तिरेपन की तरफ जब पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि अनुच्छेद तिरपन के अनुसार जितनी भी कार्यपालिका की शक्ति होती हैं, जितनी भी कार्यपालिका की शक्ति होती हैं, तो कार्यपालिका की शक्ति का कार्यपालिका की शक्ति का प्रधान होता है कौन? प्रधान जो होता है वो होता है राष्ट्रपति। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति जो है कार्यपालिका की शक्ति का प्रमुख होता है। All the executive powers are vested in vested in the post of president. समस्त कार्यपालिका की जो शक्तियां होती हैं वो राष्ट्रपति में निहित होती हैं। ऐसी भाषा आपको आर्टिकल तिरेपन पॉइंट वन में देखने को मिल सकती है। तो ये इस पॉइंट को जरा याद रखिएगा और इस, उस ये पॉइंट हमें कहीं ना कहीं राष्ट्रपति को बहुत मजबूत करते हुए दिखाई देता है कि भाई भारत में जितने भी काम होंगे वो सारे के सारे काम राष्ट्रपति के द्वारा ही होंगे, ये बात यहाँ पे कहती है। लेकिन जैसे ही ये स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं तो उसके बाद हमें पढ़ना पड़ता है आर्टिकल नंबर चौहत्तर को, जो ये बताता है <clears throat> कि अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी। Council of minister council of minister को हम सी ओ एम लिख दे रहे हैं। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो जो प्रधान है उसको हम लोग प्राइम मिनिस्टर बोलेंगे, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो प्रधान होगा उसको हम प्रधानमंत्री बोलेंगे। और अनुच्छेद चौहत्तर में ही राष्ट्रपति को बाध्य किया गया है, ध्यान रखेंगे, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को बाध्य किया गया बाध्य किया गया है बाध्य किया गया है कि देखिए ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो क्यों है, प्राइम मिनिस्टर इसका प्रधान है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्यों है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट को सलाह एवं सहायता प्रदान करेगा। देखिए बहुत ही अच्छी बात यहाँ पर लिखी है, there shall be a council of minister to aid and advice to vice president. यहाँ तक तो बात समझ में आती है और यहाँ तक प्रेसिडेंट को पावरफुल बताया जाता है, लेकिन इसमें अमेंडमेंट करके एक बात ऐड करी गई कि राष्ट्रपति इस सलाह एवं सहायता के अनुसार ही कार्य करेगा। देखिए कितनी बढ़िया यहाँ पर बात लिख दी गई, राष्ट्रपति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह एवं सहायता के अनुसार अनुसार ही कार्य करेगा। अब देखिए यहीं से जो आपका जो प्रश्न था जिसमें ये बोला गया था कि राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख है, तो ये नाम मात्र का प्रमुख होने की जो आ, बात है वो माइंड में इसी स्टेटमेंट के कारण सेट होती है कि जो संस्था राष्ट्रपति को सलाह एवं सहायता देने के लिए बनाई गई है, राष्ट्रपति उसी सलाह एवं सहायता के अनुसार ही काम क्यों करेगा, अपनी मर्जी से काम क्यों नहीं करेगा। तो अगर ऐसा कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो क्या हो गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि कार्यपालिका का कहीं ना कहीं कठपुतली हो गया, उसके बातों और इशारों पे चलने वाला हो गया। तो ऐसे में प्रासंगिकता खत्म हो रही है राष्ट्रपति पद की। तो इसी वजह से लोग स्टेटमेंट्स दे देते हैं कि वो नाम मात्र का प्रमुख है या फिर वो कठपुतली है, कठपुतली है, या फिर आप उसे क्या कह देते हैं, रबर स्टैम्प कह सकते हैं, रबर की मोहर कह सकते हैं कि जहां ये कहेंगे वहां मोहर लगा दी जाएगी, जहां काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहेंगे। ठीक है, तो अब मैं आपको ये बताता हूं कि ये तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसा क्यों होता है, लेकिन इससे राष्ट्रपति पद की प्रासंगिकता भंग नहीं होती है, इससे उसकी गरिमा भंग नहीं होती है, क्योंकि ये भारतीय संविधान की बहुत ही अच्छी खूबसूरत बात है जिसको मैं एक उदाहरण के माध्यम से आपको समझा सकता हूं और चाहें तो आप इस उदाहरण का इस्तेमाल अपने लेखन में भी कर सकते हैं। देखिए, जो घर होता है, हम अपने घर की तुलना यदि भारत राष्ट्र से करें, भारत हमारा घर है, ठीक है, भारत हमारा घर है, मकान है हम कह सकते हैं, घर की बजाय इसको हम मकान कहें, तो इस मकान का जो मालिक है, इस मकान का जो मालिक है वो कौन है, वो राष्ट्रपति है। ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति इस राष्ट्र नामक मकान का पति है, अर्थात मालिक है। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कौन है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इस मकान को बनाने वाले जो राजगीर वगैरह जिनको हम बोलते हैं, मिस्त्री हैं, लेबर हैं, जिसमें से जो जिसमें से जो प्राइम मिनिस्टर है वो प्राइम मिनिस्टर एक तरीके से ठेकेदार हैं। ध्यान रखिएगा, शब्दों के लोकल लैंग्वेज पे मत जाइएगा, मैं केवल उदाहरण दे रहा हूं। अगर हम प्राइम मिनिस्टर को ठेकेदार मान लेते हैं और तो यहाँ राष्ट्रपति को मकान बनवाना है और अच्छा से अच्छा मकान बनवाना है, ठीक है। राष्ट्रपति को मकान बनवाना है और अच्छा से अच्छा मकान बनवाना है, ऐसा मकान जो दुनिया में उदाहरण प्रस्तुत कर सके, ये राष्ट्रपति की इच्छा है। परंतु राष्ट्रपति खुद मकान नहीं बना सकता। कोई भी मकान मालिक अपना मकान खुद नहीं बनाता है ना, लेकिन मकान को वो बनवाता है। तो मकान को बनवाता किनसे है? जो इसको बनाने के हैबिचुअल होते हैं, प्रैक्टिस्ड होते हैं और जिनके अंदर इस चीज़ को करने का एक्सपीरियंस होता है। तो इसने एक ठेकेदार को अपॉइंट किया और वो ठेकेदार कौन है? प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। तो ठेकेदार को अपॉइंट किया और आप जानते हैं कि राष्ट्रपति सबसे पहले प्रधानमंत्री का अपॉइंटमेंट करता है और फिर प्रधानमंत्री की सलाह पर ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को के अंदर मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है। तो अब ध्यान रखने की बात है, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि क्योंकि ठेकेदार ही बेहतरीन जानता है कि कौन अच्छा पिलर खड़ा कर सकता है, कौन अच्छी फर्श बना सकता है, कौन अच्छी रंगाई पुताई कर सकता है। ये बात राष्ट्रपति को नहीं, यानी मकान मालिक को नहीं, बल्कि ठेकेदार यानी प्रधानमंत्री को मालूम होती है। इसलिए इसी की इच्छा के अनुसार ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में लोग रखे जाते हैं। तो राष्ट्रपति की ओनरशिप है यहाँ पर एक तरीके से, ये मकान मालिक है। क्या हम ऐसे में मकान मालिक को रबर स्टैंप कहेंगे? क्या आप अगर ऐसे मकान के मालिक होते हैं तो अपने आप को क्या आप ठेकेदार की कठपुतली कहेंगे? नहीं, बल्कि ठेकेदार की बात मानते समय जब ठेकेदार ये कहेंगे कि भाई ये आपको सामान लाना चाहिए या इस मिस्त्री को यहाँ रखो, ये ज़्यादा अच्छा काम करेगा, तो वो ऐसा क्यों कह रहा है? क्योंकि इससे आप ही का घर जो है वो अच्छा बनेगा। इसलिए मजबूरन राष्ट्रपति को घर अच्छा बनाने के लिए ठेकेदार की सलाह मानना अनिवार्य है। अब आप सोच के देखिए कि अगर ठेकेदार कहे कि फला मिस्त्री को रखिए, ये बहुत अच्छा छत बनाता है, और प्रधानमंत्री राष्ट्रपति कहे कि नहीं नहीं मुझे इनको नहीं रखना है, तुम इन्हें रखो, तो यहाँ पर ठेकेदार यानी कि प्रधानमंत्री का रिप्लाई आएगा कि सर हम आपके कहने पर रख तो दे रहे हैं, लेकिन अगर अच्छी छत नहीं बनेगी तो इसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे। तो अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए कि भारतीय संविधान में मंत्री परिषद जो है, मंत्री परिषद भारतीय संविधान में मंत्री परिषद जो है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, प्रेसिडेंट नहीं होता है। तो प्रेसिडेंट क्यों नहीं होता है? क्योंकि प्रेसिडेंट मान लेता है तुम्हारे, तुमने कहा था भाई कि इसको रखो तो हमने रख दिया, अब अगर छत खराब हुई तो रिस्पॉन्सिबल कौन है? आप और आपके मंत्रिमंडल के लोग। इसी तरह से यहाँ पर हमें यह देखना चाहिए कि राष्ट्रपति की जो पद है उसकी गरिमा कम नहीं होती है, बल्कि वो कहीं ना कहीं राष्ट्र प्रधान के रूप में उच्च गरिमा वाला व्यक्ति माना जाता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको समझना चाहिए। चलिए, ये तो मैंने उदाहरण से आपको समझाने का प्रयास किया, इसको छोटे शब्दों में आप समझिएगा तो आपको अच्छे से समझ में चीज़ें आ जाएंगी। ठीक है, हाँ, अब इसमें एक बात और भी है, एक बात और भी कही गई अनुच्छेद चौहत्तर में ही कि राष्ट्रपति को अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की तरफ से अगर कोई सलाह आती है, अगर कोई सलाह राष्ट्रपति को दी जाती है, प्रेसिडेंट को दी जाती है, तो प्रेसिडेंट उस सलाह को न सिर्फ मानने के लिए बाध्य है, बल्कि एक बार ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपने रिकमेंडेशंस के साथ पुनर्विचार हेतु पुनर्विचार हेतु लौटा सकता है। यानी कि प्रेसिडेंट के पास ये अधिकार है कि वो इसे लौटा सके। तो इस तरीके से हमें पता चलता है कि प्रेसिडेंट कठपुतली नहीं है, वो अपनी बात को कहने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन एक बार से अधिक पुनर्विचार के लिए इसलिए नहीं लौटा सकता कि इससे प्रेसिडेंट भी फिर तानाशाह हो सकते हैं। तो भारतीय संविधान की खूबसूरती है कि प्रेसिडेंट सबसे बड़े पद पर हैं, इसीलिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो हैं इन्हें केवल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो हैं इन्हें केवल क्या देंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इन्हें केवल सलाह देंगे। परंतु सलाह नाम की जो चीज़ है वो ऐसी होती है कि जिसे लोग एक्सेप्ट करें अथवा ना करें। ऐसे में प्रेसिडेंट चाहे तो इनकी सलाह को हर बार रिजेक्ट कर सकता है, इसलिए प्रेसिडेंट को भी डिक्टेटरशिप जो है वो महसूस ना हो, इस वजह से ये इसको बाउंड किया गया है कि आप सलाह को केवल एक बार ही रिटर्न कर सकते हैं, बार बार नहीं। और अगर ये डिक्टेटरशिप जो है लागू करते हैं तो इनके लिए भारत की जनता है, अगली बार इनको जो है सदन में क्या कर दिया जाएगा, अविश्वास प्रस्ताव करके इनका समय समाप्त किया जा सकता है। तो इन्हें हम पद से हटा सकते हैं, परंतु ये पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं, ये पूर्ण पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं, जबकि लोकसभा जो है उसका कार्यकाल जरूर पाँच वर्ष का होता है, लेकिन वो फिक्स नहीं होता है। आपको मालूम है उससे पहले भी उसको भंग किया जा सकता है। तो इसलिए सारी जिम्मेदारी इनको दे दी जाती है। ये हमारे फंक्शनिंग में होते हैं, घर बनाने वाले जो लोग हैं वो हमें काम करते हुए दिखाई देते हैं, मकान मालिक पैसा देता है केवल, वो कभी काम करते हुए दिखाई नहीं देता है, इससे मकान मालिक का नाम कभी कम नहीं होता। ठीक है, चलिए कुछ फैक्ट्स की मैं बात कर लेता हूं, उन फैक्ट्स की जहां पर राष्ट्रपति अपनी स्वविवेकीय शक्तियों का प्रयोग करता है। बहुत ही अच्छे पॉइंट्स यहां पर आपको मिलेंगे जहां पर आपको राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियां मिलेंगी। स्वविवेकीय शक्तियां राष्ट्रपति की। अगर आप राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियों को जानते हैं तो इसका मतलब आप जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसको समर्थन कम ही कर पाएंगे। देखिए <clears throat> राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियों में सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि अगर मान लेते हैं कि कोई लोकसभा के चुनाव हुए, लोकसभा का चुनाव हुआ और लोकसभा के इलेक्शन में कोई खंडित जनादेश पारित हुआ, खंडित जनादेश अगर आया, खंडित जनादेश का मतलब होता है कि किसी एक दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं हुआ, अलग अलग दल को अलग अलग प्रकार के बहुमत प्राप्त हुए हैं, तो कोई भी अपनी दावेदारी नहीं कर पा रहा है कि हम जो है सरकार बनाने के योग्य हैं। ऐसे में प्रेसिडेंट ही वो व्यक्ति है जो अपनी स्वविवेकी शक्ति का प्रयोग करता है। यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है ही नहीं, तो उनकी बात मानने के लिए वो बाध्य ही नहीं है। आर्टिकल चौहत्तर यहाँ पर नेग्लेक्ट हो जाता है। और ऐसे में वो क्या कर सकते हैं, किसी ऐसे दल को या फिर किसी ऐसे गठबंधन को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित कर सकते हैं जो विश्वास मत क्या कर सके, विश्वास मत प्राप्त कर सके। अब इसका उत्तर लिखते समय आप चाहें तो राज्यपाल के संदर्भ में, राष्ट्र के संदर्भ में तो नहीं, क्योंकि पिछले दो बार से जो गवर्नमेंट बन रही है वो पूर्ण बहुमत से बन रही है, लेकिन आप राज्य में राज्यपाल की भूमिका इसी प्रकार से देखते हैं जैसे राष्ट्रपति की है। तो आपने देखा होगा महाराष्ट्र की सरकार जो है, महाराष्ट्र की सरकार हो या फिर आप मध्य प्रदेश की सरकार हो, इन सब में इसका उदाहरण आपको देखने को मिला था। तो एक तो आपको ये पावर यहाँ से दिख रहा है कि राष्ट्रपति जो है अपनी मर्जी से काम कर रहा है, किसी से बंद करके काम नहीं कर रहा है, तो वो कठपुतली नहीं है। दूसरी बात हमको यहाँ पर देखने को मिलती है कि आपको मालूम है कि जब लोकसभा को डिसॉल्व किया जाता है, विघटन किया जाता है, तो किसके कहने पर किया जाता है? लोकसभा का विघटन मंत्रिपरिषद यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के कहने पर होता है। लेकिन मान लेते हैं कि कोई सरकार ऐसी है जिसने अपना बहुमत खो दिया है, जिसने क्या कर दिया है, बहुमत खो दिया है। ऐसी सरकार, ऐसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसकी सरकार ने बहुमत खो दिया है, या फिर इस सरकार के विरुद्ध अविश्वास अविश्वास प्रस्ताव अविश्वास प्रस्ताव पास हुआ है। ठीक है, अगर किसी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पास हुआ है तो ऐसे में अगर ये सरकार प्रेसिडेंट को सलाह देती है कि भाई आप क्या करिए, आप लोकसभा का विघटन कर दीजिए, तो ऐसी सलाह को मानने के लिए प्रेसिडेंट बाध्य नहीं है। तो देखिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मौजूद है, उसके बावजूद भी राष्ट्रपति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात को मानने के लिए बाध्य नहीं है। इसका मतलब ये है कि राष्ट्र के प्रति समर्पित राष्ट्रपति वो कठपुतली नहीं है, रबर स्टैंप नहीं है, या फिर आप जो ये कह सकते हैं कि वो नाम मात्र का प्रमुख है, वो केवल नाम मात्र का प्रमुख नहीं है, अपने विवेक का इस्तेमाल बहुत अच्छी तरीके से कर सकता है।
ठीक है, अब देखिए ये ऐसा सरकारें क्यों करती हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर हमारे दल का बहुमत कम हो जाएगा तो किसी दूसरे दल का बहुमत ज़्यादा हो जाएगा, तो लोकसभा में दूसरे की सरकार बन जाएगी। इससे अच्छा कि दूसरे की सरकार बने, लोकसभा का ही विघटन कर दो जिससे पुनर्चुनाव हो सके। इसमें राष्ट्रपति अपना विवेक लगा सकता है कि पुनर्चुनाव हुए अगर या मध्यवर्ती चुनाव हुए अगर, तो इसमें क्या हो जाएगा, देश की जनता का पैसा बहुत खर्चा होगा इस तुरंत चुनाव कराने में। ऐसे में वो दूसरे दल के लोगों को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करेंगे, चुनाव ना कराने की सलाह देंगे। ठीक है, तो ये इसकी स्वविवेकी शक्तियों का बड़ा महत्वपूर्ण उदाहरण है। तीसरा उदाहरण मैं आपको यहाँ पर दे सकता हूं कि बाय the way यदि अगर किसी प्रधानमंत्री की आकस्मिक डेथ हो जाए, आकस्मिक मृत्यु हो जाए, ठीक है, तो ये एक कैजुअल वैकेंसी के अंतर्गत इसको माना जाएगा, राष्ट्रपति का पद खाली हो जाएगा। ऐसे में प्रेसिडेंट जो है, जिस दल के वो प्रधानमंत्री थे उसी दल के किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनने के लिए बुला सकते हैं, या अगर ये बनने के लिए मना कर दें तो दूसरे दल दूसरे दल के व्यक्ति को भी प्रधानमंत्री बनने के लिए बुला सकते हैं, बजाय लोकसभा डिसॉल्व करने के। तो ये भी अपने आप में ये उदाहरण हमको देखने को मिलता है। जिस समय इंदिरा गांधी जी की डेथ हो गई थी तो उस समय हमको इस तरीके की स्थिति उत्पन्न हुई थी। ठीक है, इसके अलावा कई बार कुछ लोग डिक्टेटरशिप करते हुए दिखाई देते हैं। जैसे मान लेते हैं कि लोकसभा में कोई मंत्रिपरिषद ऐसी है, ध्यान रखिएगा, कोई मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा में ऐसी है जिसने अपना बहुमत जो है वो खो दिया है, परंतु उसके बावजूद भी त्यागपत्र देने से त्यागपत्र देने से मना कर रहा है मना कर रहा है। ऐसे में राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, उस मंत्री परिषद को जिसको उन्होंने प्रधानमंत्री की सलाह पर बताया था, उस मंत्री परिषद को मंत्री परिषद को बर्खास्त कर सकते हैं। इसका मतलब ये बहुत बड़ी पावर है कि भी कभी भी मंत्री परिषद इस भ्रम में ना रहे कि उसके अनुसार ही राष्ट्रपति काम करेगा। यदि अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे तो फिर प्रेसिडेंट याद दिलाएगा कि वो ही मिस्टर प्रेसिडेंट हैं, वो ही ऊपर हैं। इसके अलावा तमाम सारे विधेयक ऐसे होते हैं जो राष्ट्रपति की, या कोई भी विधेयक ऐसा होता है जो राष्ट्रपति के साइन के बगैर आ, कानून नहीं बनता है, चाहे वो कितना ही विशेष विधेयक क्यों ना हो। इसके अलावा वो किसी साधारण विधेयक पर अपने तीन प्रकार की वीटो शक्ति का भी प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें वो किसी साधारण विधेयक को आ, मना कर सकते हैं पारित करने से, या फिर उसे पुनर्विचार के लिए एक बार लौटा सकते हैं, या फिर उसे अपने जेब में रख करके पॉकेट वीटो बना करके उसे मना कर सकते हैं।
इसके अलावा राष्ट्रपति अपनी इच्छा से संसद के किसी भी सदन में कि संसद के किसी भी सदन में क्या कर सकते हैं, अभिभाषण दे सकते हैं या संदेश भेज सकते हैं। तो इतनी सारी पावर्स जिस व्यक्ति के पास हो, उसके लिए हम ये कैसे कह सकते हैं कि राष्ट्रपति जो है वो एक प्रकार से नाम मात्र का प्रमुख है। संदर्भ में हम आपको ये बताना चाहेंगे कि इस सब चीज़ों को देख के हमें ये लगता है कि राष्ट्रपति का पद सैद्धांतिक रूप से, व्यवहारिक रूप से अगर देखा जाए तो आपको अप्रासंगिक लगता है, लेकिन वास्तविक रूप में राष्ट्रपति और राष्ट्रपति जो है वो सरकार की नीतियों को बिल्कुल न्यूट्रल होकर के ऑब्जर्व करती है और जब जरूरत पड़ती है तो एक्टिव होकर के उनको आ, मनमाना व्यवहार करने से रोकते हुए भी दिखाई देती है। तो आशा करता हूं कि आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। आप इसे शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और आशा करूंगा कि मैं अधिक से अधिक आपको जो सहायता आपको देने से मैं चूक गया था उसको अधिक से अधिक मैं आपको पूरा कराऊंगा शेष बचे हुए दस दिनों में। Thank you.